अग। ग। गॉर्णमेंट के आडर है के अगर फीज नहीं पे करे हैं तो एक्जाम नहीं रोक सकते हैं लेकिन यह आज हमारे एक्जाम रोके हैं आज हमारे बच्चे घरों में रो रहे हमारे इसकूल के मेनेजमिंट को इसका कोई अचर नहीं है हम मुसलसल ही हैं इनके पास आРЕहें बार बार कोई स्टाफ नहीं रहता है आपको कोई अख्तियार नहीं है एक्जाम रोकने का आप रिजल्ट रोक सकते हैं मासूम मासूम बच्चों के दिमागों से जहनों से करें जबके बच्चे घर में बैठके फिजिकली मेंटली इतना डिस्ट्रब हो चुके हैं उसके बावजूद आजाएंस के सकते हाई से मैं गुजारिश करता हूँ गॉर्नमेट से सख्ट से सकत पनिशमेंट दे हमारे पास औजाएं स्कूल के तमाम पैरेंट्स आज यहां औजाएं स्कूल के पास आएं यहां यहां सारे बचों के क्लास की जो अथी। से 3 घंटे इंतिजार करें हमारे बच्चों के एक्जाम नहीं हुए हम लोग फीज पिछले साल पे कर चुके हैं यह साल भी फीज हम लोग पे कर रहे हैं एसा नहीं क्वैश करने तयार हैं लेकिन मुंसलसिल management का harassment और हम यह आते हैं तो कोई जिम्मेदार आदमी नहीं है principal नहीं है इंचार्ज नहीं है सिर्फ फीस काउंटर खुला हुआ है और जो है गौर्नमेंट जियो है कि tuition fees पे करो हम लोग tuition fees से जियादा फीस पे कर रहें एक एक parents मेरे बाजू ठहरे वे आपको रिसीब बताता हूं नैंटी नैंटी तोजन वन लैक रुपीज फीस पे कर रहें उसके बावजूद अजाइंस्कुल वालों का हमारे साथ कमपलेन करो हम इसकुल सीज कर देंगे हम लोग आज कमपलेन कर रहे हैं मीडिया के जरीए मीडिया की हमें मजबूरान हेलप लेना पड़ा कि हम लोग इतनी फीस पे करने के बाद आज हमारे बच्चे जो हैं एक्जाम से महरूम हो चुके हैं हालात इतने खराब है गौर्न और आये मेनिजمن्ट से बात करिये मेनिजمن्ट यहां मوجود नहीं है हम लोग मेनिजمن्ट से तीन घंटे से इनथ impulse कर रहे हैं कोई नहीं है फोन कर ओ कोई नहीं मिलता प्रिसप्वल नहीं है इंचारज नहीं है तो मैह आप लोगों से अजร़ेन के तमाम स्टुडेंट एंड- पेरेंस से अपील करता हूँ कि कल ग्यारा बजे हम लोग यहां पर जमा होंगे और मैनेजमेंट से बात करेंगे मैनेजमेंट को यहां बुलाएंगे देखिए आप बुजरूग शेख्स बिल्कुल चलने नहीं आता सुबहां दस से ग्यारा बजे से यहां बैठे वे हैं आप देखिए इन लोग कई पेरेंट से कई मेरी माबेहने मोहतरम आएवे हैं यहां पर उनको देखिए आप सुबह से यह इंतजार कर रहे हैं उनके बच्चे रो रहे हैं घरों में बढ़के हम फीज नहीं पे कर रहे हैं पिछले साल हम पूरी मुकम्मिल फीज पे कर चुके है उसके बावजूद हमारे साथ यह harassment हो रहा है यह हमारा कि यहाँ पे कोई management नहीं रहता कोई principal नहीं रहता कोई vice principal नहीं रहता स्रिफ attenders को बिढ़ाईनों यहाँ पे school में attenders को पूचो तो हमारे को letter दो पस हम forward करेंगे forward करेंगे कोई response नहीं रहता और यह जो फीस counter मगर हमेशा खुला हुआ रहता हाल्डेज में भी खुला हुआ रहता हमेशा खुला हुआ रहता लेकिन जो principal है हेच्चम है इनकों को फेंडेमिक है क्योंकि इन लोगा घरम में सही आपरेट करते पूरा कोई management नहीं आता मैं दस मर्तवे फिर चुका हूँ अभी तक कोई एक भी मेरे को एक मर्तवे भी नहीं मिला यहां पर मैं मेरा इस्व यहीं है फीस के लिए क्लास रोके हुए है आज बच्चों का एक्जाम रखे आनलाइन क्लास रोक दिया रोकने की वज़े से हम सब यहां जमा हो गए हम लास्ट येर इतना रेक्वेस्ट करें 50 परसेंट लेओ बोलके इतना रेक्वेस्ट करें मैं तीन मर्ते में मेल किया तीन मर्ते में लेटर दिया वरना मेरे को लास्ट अकडमी के लिए डिसकाउंट ओनली 30 परसेंट बोलके दे दिये 30 परसेंट का पूरा फी पेइमेंट करा और बागी का थोड़ा रिमैनिंग रहे तो मेरे को मेरे बच्ची को एक मेहना क्लासेज भी रोक दिये एक मेहने के बात जब मैं फी पेट आ रहा तो जब अकडमी के दिये वैसा भी एक मेहना लास हो गया जीओ भी ने मालू है हमारे को उनको भी मालू है जीओ क्या है किदर है कोई रेस्पांस निया में स्कूल इतना बड़ा इंट्रनेशनल स्कूल है कोई कोई रेस्पांस नी है मेनेजमेंट नी है कोई अकडमिक में भी नी है आटेंडर बैटे हुए यहां पर दो चलता खाली यहां पर बाग़ी का कोई पेरेंट का कोई कोशन सुनने वाला निया आंसर बोलने वाला निया असलाम अलेकूम एप्रिवन यह पैंडेमिक स्कूल हो या चाहिए जीतने भी स्कूल हो सब बंद हुए 2019 से तो मैं वहाँ से स्टार्ट करूंगा तब से लेके आज तक हम लोग काफी पूरी फीस पे करें पूरी फीस पे करें पे करने के बाद अभी हम आए यह बोलने के हमां कोई एक सेप्शन चाहिए के थोड़ा टाइ अप्लाई करो अप्लाई करें अप्लाई करनेके बाद रेसपांस तो यह मैनने में कोई घ्लबट करने 2019 से हो या उससे पहले के हो यह 20 के है अभी तो अवेलिबल कोई कोई ऐसा ड्यू बोलके नहीं अभी यह है कि आज एक्जाम था एक्जाम एलाओने करें और काफी दिन से क्लासेज भी एलाओने कर रहें यह लोग यह पूरे फीजे यह देख सकते कोई बिल नहीं है इसमें बोलके नहीं अभी डिमांड यह है कि एक तो एक्सेप्शन मिलना चाहिए फीज में भी मिलना चाहिए और जैस तो टाइम भी मिलना चाहिए पेरेंट्स को ऐसा नहीं कि क्लासेज रोग देंगे इसमें कुछ एक्सेप्शन नहीं है पर मंट 6,000, 8,000, 9,000 तो नहीं होता है ना ट्यूशन फीज क्या है आखर वह मालू होना ना ट्यूशन फीज क्या चीज है कितनी है क्या है वह मालू होना है इसमें से रिक्वेस्ट है कि एजुकेशन मिनिस्टर से रिक्वेस्ट है फीज बताइए हमार को क्या ट्यूशन फीज है यहाँ पर तो ट्यूशन फीज तो परमान तो नाइन तिल एक लास को छे अजार रुपिया है महिने को 6,000 रुपिया है तो ट्यूशन फीज क्या है वो पहले हम बताएं रिक्वेस्ट है हमार को एजुकेशन मिनिस्टर से कि ट्यूशन फीज क्या है पूरा क्लारी वाकर तो जो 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 स्कूल से उनसे वो कर सकते इजी एक्सप्रेस 99 स्टोर आपके लिए ले आया है एक बिजनेस अपरचिनिटी खरीदिये हमारी फ्रेंचाइसी और जुडिये हिंदुस्तान के सबसे बड़े 99 स्टोर से और कमाई अच्छा खासा मुनाफ़ा हजार से जैदा वारेटिस के साथ इजी एक्सप्रेस 99 स्टोर आपके लिए ले आया है विजिट और विजिट कीची एजी एक्सप्रेस के कोई भी 99 स्टोर पर और आप जी सकते हैं 10,000 रुपे तक के इनामा फ्रेंचाइसी और दीगर तफसिलात के लिए स्क्रीन पर दीए गए नंबर्स पर राफ़ता पैदा करें या विजिट करें हमारे इजी एक्सप्रेस 99 स्टोर्स पोट्यम मौल तोली चोकी, MPA मौल अबट्स बिग बजार फोर्थ फ्लोर या गुल्सार हाउस ओल कृष्णा टाकेश स्म्प तावर फ्लोर